पारश छाबरा पॉपिलर रियालिटी शो बीक बॉस सीजन 30 में बहुती सीधे लड़के के तौर पे फैंस के दिलों में बसे हुए थे उसी सीजन में टीवी एक्रिस माहिरा सर्मा भी शो में पार्टिशिपेट कर रही थी सो में दीरे दीरे फैंस ये जोड़ी को पसंद करने लगे और ये जोड़ी को बीक बॉस के बाद भी फैंस फैवरेट कपल के तौर में देखने लगे माहिरा सर्मा के साथ की नजदिक्यों की वज़े से पारस चापरा की लंबे समय से रही गल्फरेंड आकांगसापुरी के साथ पारस का ब्रेक अप होने की खबर सामने आई थी पारस चापरा अक्सर अपने रिलेशन्शिप को मैंटेन रखते हुए कहते हैं कि वो दोनों अच्छे दोस्ती हैं और माहिरा भी वो स्टैंस पर पारस का साथ देते हुए दिखाई दे रही है और माहिरा अक्सर उनका फेवरेट फ्रेज लिखती रहती है अम्मी मारेगी माहिरा का ये फ्रेज इंडिया में बहुत ही पॉपिलर हो गया है कल यानी 20 अक्टूबर को टीवी एक्रेस माहिरा शर्मा ने अपने सूशल मीडिया पे ये वीडियो شेर करते हुए अपनी स्टाइल लुक शेर की थी ये वीडियो का एडिटिंग पारस छाबरा ने किया है और ये प्यारी सी लुक शेर करते हुए माहरा सर्मा सबको पूछती है कि क्या आप प्यार करते हो और केप्शन लिखती है Do you love me? तुरंध ही पारस छाबरा ने इस पोस्ट पर कमेंट करते हुए लिखा यस और अपने प्यार का इजहार किया साथी साथ में लिप किस वाला एक इमोजी भी शेर किया पारस चाबरा की यस वाली कमेंट पे माहेरा सर्मा ने भी सामने कमेंट करते हुँ लिखा अम्मी मारेगी पारस चाबरा ने भी एक फोटो शेर करते हुए अपने सोशल मीडिया बें केप्शन लिखा I love you उस पर माहेरा सर्मा ने ओह लिखती एक कमेंट पोस्ट की है पारस चाबरा की इस पोस्ट पर बीक बोस 13 की कंटेंस्टन आरती सिंग ने लिखा Hi I love you to पारस लोगडाउन के बाद माहेरा अपने प्रोजेक्ट के लिए कश्मिर गई थी और वहाँ से उन्होंने बहुती खुपसूरत फोटो शेर करते हुए कैप्शन लिखा है The moment he said you are adorable उसी वक्त उनके अलिक बॉइफ्रेंड पारस ने कमेंट करते हुँ लिखा अच्छा जी and who's that he प्लीज जवाब दे जनता जानना चाहती है उस ही के बारे में इस पर पारस को रिप्लाई करते हुए माहरा सर्मा लिखती है पारस नहीं अम्मी मारेगी फोटो शेर करते हुए बहुत ही प्यारा सा कैप्शन लिखा पारस चाबरा लिखते हैं मैं आज ये कहना चाहता हूँ कि मेरी लाइफ और मेरी अच्छी दोस्त बनने के लिए आपका शुक्रिया दा 29 सब्टेंबर को पारस चाबरा अपने सोशल मीडिया पे अपने साथ माहरा की फोटो शेर करते हुए अपनी बीक बॉस के बाद की उनकी फ्रेंड्सिप को एक साल होने की खुशी केक कट कर सेलिब्रेट करती हुए पोस्ट शेर की थी अगर वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक करो ऐसा ही नए नए वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन दबाओ ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे